बिस्मिल्य रहमान रहीम, अस्सालम अलेकम, मेरा नाम डॉक्टर नस्रीन लाइख है, और मैं प्रेजिडेंट पाकिस्तान सोसाइटी अफ एनेस्टी जोलेजिस्ट हूं, यहां पर हमारा तीसरा कॉन्फरेंस होने जा रहा है, पर कॉंटिनेंट होटल में, और यहां पर हमार पास कराची से, लाहोर से, मलतान, फैसलाबाद, राइवबंडी इसलामबाद, और बाहर मिल्कों से, काफी मेहमान आए हैं, डेली गेर्स थे हमारे साथ, और इन लोगों ने बहुत अच्छे चेकाटिक्स पर प्रेजेंटेशन किये, बहुत इंफॉर्मेटर इनकी तरह की कांफरेंचेस, इंशाला हमारी जारी रहेंगी, अगले साल भी हम करेंगे, और इसके बाद मी इंशाला करेंगे, और आप सब की सपोर्ट की हमें ज़रूरत है, थैंक यू जबूर्य मिचु थैंक यू जबूर्ट। और थैंक यू आरा थाए, ते लिए भी हम टियूर्मेटर का ने पाकिस्तान है, यू जबूत थैंक यू जबूर्ट। पहले भी जब देरी बात होरी शिकर में कहा रहता है कि बहुत अच्छा साइंटिफिक प्रग्राम आप लोगो ने अरेंज किया है इंदे अगर यह लोग उसी तरह करते हैं तो हमारी कॉंफरेंस जो हैं वो इंशाला इंटर्नेशनल स्टेंडर्स की रहेंगी और इस घुट अकैडेमिक अक्तिविटी और हमें वरक्शॉप्स वगारा जैसे उन्होंने रखी थी वरक्शॉप्स रेगुलर बेसिस पर करनी च तो यंग्स्टर्स हैं वो सारे जो हैं इनसे फाइदा वासिल करें और बेतर है कि मरीजों की कभी-कभी हम फीड़बैक लेते रहें और इस तरह से पूरी जो स्पैशलिटी है जिसमें अनसीजिया में सिर्फ अब अनसीजिया बिहोज करना ही नहीं रह गया है बलके को एको काडियोग्राफी करने का मका में लेगा और अल्टरसाउंड अनसीजिया सब कर रहे हैं और बहुत सारे काम अजसा इस ता अनसीजिया जो हैं वो करेंगे और उनने जोश और जल्बा पैदा होगा तो I am sure this conference will go a long way to develop the interest of the people in the specialty of अनसीजिया in KPK especially and overall in Pakistan, thank you. मेरा नाम बरिगेडी मुहमाद सलीम है, I was retired in 97, I am on medical college and now I am working as a professor of अनसीजिया and pain medicine in Rifat University. मैं कल बारा मजी आया हूँ और मैंने देखा कि इतना अच्छा इंतिजाम था कि बारा मजी मैं पहुंचा हूँ और सब बारा मजी आइवाजिया थारूम तो ऑनाइज में देखे हैं ऐप्रिशेट और मैं पारिक जाता हूं और जोने अच्छान लाएंपने के और संथिक पेपर जो मैंने टेंड की हैं और सांथिक प्राइब करेंगें मार्वेस्ट एड आप लोह को नहीं दीए है I think that was the best presentation by all of these presenters and I'm thankful to Dr. Rasuheen she has invited us and I can't congratulate ये ये यो इन केप जितने वरकर हैं I think they deserve and I salute to them. Thank you. मेरा दाम बेदी हसंओंओंताज है और मैं परफ़सर आसीज़िया और परफ़सर आसीज़िया ये ये इवन्ड जो हैं सारे पर्मोशन आफ नॉलेज होते हैं घिलंगो गोराने के लीए तो यह एक्सलेंट वी औरेज और वेरी नाइसली औरगनाइज़ और बहुत ही अच्छे अच्छे पेपर पड़े गया है जिसे ना सेरो जुनियर्स को बलके सीनियर्स जो आए हमारे बद पर प्रोफेसर साहवान को भी फादा होगा और मुझे वी मुझे इन्वाइट किया था प्रोफेसर नस्री ने मुझे टेलिफून किया अगले दर मैं 24 गंटे बिमार रहा हूं और मुझे अधिमिट इन अच्छे लेकर मैं जूनी ठीक और मैं इदर बहाँ आगार मैंने कि जुनी जूर अटेंड कान तो हमें देखा है मैं आया हूं जहां पहुंचे हूं विजन टू थी मिनिट्स अवस इन माई रूम इत वस्टो नाइसली और प्लैंड और फिर जो प्लैनरी सेशन थे इसमें बहुत अच्छे स्पीकर थे और बहुत अच्छी तरीके से को कंड़ेट किया अब बाकी सेशन जितने हुए हैं म अच्छी तो एन्यों फंच्छी बनाया जाए हर साल किया जाए हूं सारे मिलके इंशाला तरह विए बेरी अपी तो कम और जोइन है I am Dr. Shariyaar, being GS on the behalf of society, thankful to all delegates, faculty and speaker for making a success 2022 ACAP Pishawar असलाम अलेकों जी, मेरा नाम डॉक्टर सजाद एरख गई है और मेरा तालब जाना एनस्टीजिया के शोड़े से और कोटर पल के अजानीगे, ICU के आज यह कॉणफेंस है, 2010-2022, इसमें MSCJ की बारो में अवर्नस के लिए यह कंफेंस मनकिद हूई है आज यह तीन साल बाद मनकिद हूई है, यह कंफेंस, तो इस कंफेंस का बेसिक मकसद यह है कि सुसाइटी में एक एवेर्नेस परगी जए किया रोल है जोनली सुसाइटी में ये एक कॉंसेप्ट है कि एनीस्टेटिक या नशा कोने वाला जो दर्क रहता है वो सिरफ नशा जए कि मदीश को सुनाता है और इसको ठा लेता है लेकिन मेरे आज की इस कॉंसेंस के जो हाईलाइट से उसमें उसके एक वसी करदार के बारे में नताया गिया कि एनीस्टेटिस का क्या रोल है मेडिकल फील्ड में वो एर में काम करता है यानिकि एक सिद्वेंट और इमर्जिंशी डिपार्टमेंट में काम करता है वो क्रिटिकल केर की इनने काम करता है उसके लावा उसकी बहुत ज्याब है रोल है तो यह उनकों काफी डिसकेशन हुए जो कि बहुत ही नफीत थी मेडिकल प्रफेशन के लिए और मैं रेकमेंट करता हूँ अपनी सुसाइटी को और यह मेरा एक मेसिज है कि आप अपने देवर बहुत सर्जण को चूज करें और बहुतरी डॉक्टर से अपना इलाज करें लेकिन अगर आप किसी प्रिसीजर के लिए दाएं तो अगर आपकी सर्ज़ी हो रही है तो आप यह ज़रूर पता करें कि आपको जो सर्जी में जब आपको प्रहोश किया जाएगा वो क्यान है आइजर वो क्यालिफाइड है कि नहीं यह बहुत इंप्रेटर्टन मेसेज है जो कि आपको समझने काईए मैं शुक्री अदा करता हूँ कि आप लगाने में यह बाते हैं बहुत शुक्रीए जाएगा असलाम अलेकों आइम ड़कर मुदाइब इस्लाम आइम चेर्में साइंटिक प्रमेटी आफ प्रेसे के अन और और गनाइजिंग इस एक एक टुंटीटीटीटी आप सब लोगों क बहुत शुक्र गजार हूँ कि आप सब लोग अपना कीवकी टाइम निकाल के यहां पशावर आए और इस एविंट को तम्याब किया हैं और हम सब लोग आपको दूंट से उनके मुश्कूर हैं और आइनदा भी आप टाइम पजार करेंगे कि आप दोबारा हमेरे पास और हमें खिबमत करने का मोगाद ही थेंक यू यस्टाओने के